Good morning everyone, एक और नया दिन एंड एक और न्यू लाइव ट्रेड एजुकेशन सीरीज में आप सभी लोगों का मैं स्वागत करता हूं। डेट है आज का नाइन्थ ऑफ फरवरी, आज फ्राइडे है एंड टाइम हो रहा है 8:54 A M. So today two days video नहीं आया यूट्यूब पे, I am really sorry. जैसे कि आप लोगों को पता था कि वेडनेसडे को मैंने आप लोगों के साथ में लाइव क्लास लिया था Live Market पे, जहाँ पे बायर्स एंड सेलर्स के बारे में मैंने आप लोगों को बताने का ट्राई किया था। सो अगर आप लोगों ने क्लास वगैरह किया होगा ना तो आप लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आप क्लास करना चाहते हैं इन फ्यूचर तो आप मेरे फ्री टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड थर्सडे को भी ना मैंने आप लोगों को एक चार्ट अपडेट किया था। यहाँ पे अगर आप देखेंगे निफ्टी फिफ्टी को hourly and daily time frame पे, सबसे पहला तो देखिए निफ्टी यहाँ पे ऑल टाइम हाई के आसपास में है, ठीक है ना। ये थर्सडे का चार्ट है हम लोगों का। एंड यहाँ पे इंट्राडे के लिए मैंने एक रेंज डेवलप किया था। ये लेवल के आसपास में देखिए स्ट्रांगनेस शो कर रहा है market. अगर स्ट्रांगनेस शो करेगा तो क्या होगा, बाइंग एक्टिविटी होगी, बायर्स इंटरेस्टेड होंगे तो हम लोग भी बाइंग करेंगे market में। लेकिन अब बात आती है ऑल टाइम हाई के आसपास में, तो यहाँ पे बड़े सेलर्स भी आ सकते हैं। तो दोनों तरफ से यहाँ पे कंफ्यूजिंग है ना रस, इसीलिए मैंने यहाँ पे अवॉइड किया था कल ट्रेडिंग को। मेरा प्लान था कि market को पहले मैं कुछ दिन यहाँ पे मूव करने दूं, देखूं डेटा क्या बन रहा है। ऑल टाइम हाई के आसपास में market जब भी रहता है ना, या तो एक और न्यू हाई लगा के दोबारा से नीचे आता है, या फिर बड़े सेलर्स कभी भी market में बड़ी क्वांटिटी में सेलिंग कर सकते हैं। थर्सडे की अगर मैं बात करूं, सपोज यहाँ पे मैंने कोई भी एक प्रॉपर सेटअप से मैंने यहाँ पे बाइंग किया, एंड जैसे कि आप लोगों को पता है कि हम लोग सिस्टम में एसएल नहीं लगाते हैं, हम लोग अपना माइंड में एसएल लगा के चलते हैं। एंड यहाँ पे एक प्रॉपर एसएल के साथ में हम लोग यहाँ बने हुए एक छोटे से टारगेट के लिए हम लोगों ने ये प्लान किया कि ऊपर से जो हम लोगों का ट्रेंड लाइन आ रहा है ना, ये वाला, ठीक है, यहाँ तक आसपास में जाएगा तो हम लोग यहाँ पे स्क्वायर ऑफ करेंगे। कल अगर सपोज अगर हम लोगों ने बाइंग कर लिया होता तो टारगेट हम लोगों को ये रहता। एंड यहाँ तक के आसपास अगर market नहीं जाके, ये जो दिख रहा है आपको ये कैंडल, इसमें आपको पता है कितना ज़्यादा एक ह्यूज लॉस में हम लोग जा सकते थे। ज़रूरी तो नहीं है ना यहाँ पे market फॉल किया तो हम लोग भी यहाँ पे फॉलिंग में ही रहते। हाँ, अगर हम लोग फॉलिंग का ट्रेड फाइंड आउट करते तो शायद एक बड़ा पैसा बना लेते, लेकिन अगर हम लोग फॉलिंग का ट्रेड आइडेंटिफाई नहीं कर पाते तो क्या होता, एक बड़ा लॉस हम लोग देते एंड इस लॉस को हम लोग यहाँ पे 10-15 दिन तक रिकवर करते रह जाते। ऐसा कंडीशन मेरे साथ में हो चुका है, आप जाके प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं। इसलिए मुझे पता है कि मुझे कब किस टाइम पे कैसा डिसीजन लेना है एंड कब मुझे वेट करना है। ट्रेड मिलेगा तभी ट्रेड करेंगे, अगर ट्रेड नहीं मिलेगा पूरा वीडियो मेरा ऐसे ही ब्लैंक हो जाएगा, बिना ट्रेड का ही हो जाएगा। पहले देखते हैं कहाँ पे market पहले ओपन हो रहा है, उसके बाद कुछ प्लान करते हैं हम लोग, ठीक है। सो टाइम हो रहा है नौ बज के आठ मिनट। रस market यहाँ पे एक छोटा सा ना गैप डाउन दे रहा है, ओपन हो रहा है ट्वेंटी वन सेवन हंड्रेड, मतलब ये लेवल के आसपास market ओपनिंग दे रहा है। कहाँ पे ओपनिंग दे रहा है रस, ये लेवल के आसपास में, है ना। एंड यहाँ पे अगर आप देखेंगे ना तो ऊपर से कहीं ना कहीं फॉलिंग के मोशन को ही market कंटिन्यू कर रहा है। ये देखिए है ना। ऊपर से थोड़ा बहुत जो है ना फॉलिंग के ही इस मोशन को शायद market कंटिन्यू करना चाह रहा है। तो अगर सेलिंग के लिए हम लोग सेटअप बनाते हैं तो ठीक रहेगा हम लोगों का as per our Fibonacci retracement. यहाँ पे जाएंगे एफ आई बी रिट्रेसमेंट। वैसे मैं बहुत कुछ यूज़ नहीं करता हूँ दोस्तों चार्ट में, भले ही मेरा लॉस हो जाए मैं लॉस दे दूंगा, लेकिन मैं बहुत सारी चीज़ें यूज़ नहीं करने वाला हूँ चार्ट में। ये देखिए यहाँ पे ना पॉइंट थ्री का भी एक लेवल है, तो पॉइंट थ्री के लेवल के नीचे market ट्रेड कर रहा है एंड पॉइंट फाइव के आसपास में सपोर्ट भी ले सकता है क्या market. ध्यान रखना पड़ेगा हम लोगों को। वेट करेंगे, market को पहले ओपन होने दीजिए। टाइम हो रहा है नौ बज के नौ मिनट, ओपन होने वाला है market कुछ देर में, उसके बाद ही कुछ प्लान करते हैं, ठीक है। इस पॉइंट फाइव को हम लोग सबसे पहले तो मार्कआउट कर लेंगे। ये एक एरिया हो जाएगा हम लोगों का ब्लू जोन, एंड ऊपर में हम लोगों का एक रेजिस्टेंस भी है पॉइंट थ्री, ये वाला भी, ठीक है ना। ध्यान रखना है हम लोगों को। सेलिंग के लिए जाते हैं तो सही रहेगा, लेकिन अगर सपोर्ट पे सेलिंग करना वो सेंस नहीं बन रहा है, ठीक है ना, ध्यान रखना होगा हम लोगों को। सो टाइम हो रहा है नौ बज के पंद्रह मिनट, market ओपन हो चुका है ट्रेडर्स। एंड ओपन होते ही अगर आप देखेंगे ना तो थोड़ा बहुत देखिए फॉलिंग पे है, सपोर्ट थोड़ा सा दूर में है। तो अगर हम लोग सेलिंग के लिए कुछ प्लान करते हैं सपोज, तो ये मोशन कहीं ना कहीं फॉलिंग के तरफ में भी इंडिकेट हो सकता है। लेकिन इस तरीके से बिना कंफर्मेशन के सेलिंग कर देना बहुत ज़्यादा रिस्की हो सकता है हम लोगों के लिए, क्योंकि हमें पता है कि नीचे के लेवल पे सपोर्ट मौजूद है, हल्का सा नीचे एंड अगेन ऊपर चले जाए market, ये भी पॉसिबिलिटी है। सो ध्यान रखना होगा, सेलिंग के लिए इस तरीके से हम लोग थोड़ा प्लान आउट नहीं कर पाएंगे। देखिए नीचे में गैप एरिया भी है प्रीवियस में, अगर आप देखेंगे ना, सो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा ना, एक गैप एरिया भी है। ये देखिए ये एक गैप एरिया, इसी लेवल पे market ट्रेड कर रहा है। एक काम करते हैं ना, ट्वेंटी वन सेवन हंड्रेड का एक स्ट्राइक प्राइस ऐड करेंगे हम लोग कॉल ऑप्शन में एंड पुट ऑप्शन में। क्या प्राइस चल रहा है ज़ीरोधा में ही हम लोग काम करेंगे अब कंटिन्यू, ठीक है ना। यहाँ पे सी का प्राइस चल रहा है वन नाइन्टी फाइव के आसपास में। एंड यहाँ पे अगर सपोज कुछ क्वांटिटी अगर हम लोग ऐड करें, बहुत अच्छे सपोर्ट के आसपास market ट्रेड कर रहा है। देखिए मेरा स्टार्टिंग से अगर आपने देखा होगा तो सेलिंग के लिए मैं कुछ व्यू बनाने के लिए बहुत ज़्यादा मुझे डर लग रहा है, क्योंकि सेटअप यहाँ पे अलाउ नहीं कर रहा है थोड़ा सेलिंग के लिए। वैसे सेलिंग का मोशन तो है यहाँ पे, अगर आप देखेंगे तो ऊपर से कहीं ना कहीं ये देखिए फॉलिंग के मोशन पे ही है market, ठीक है। लेकिन नहीं ट्रेडर्स, यहाँ पे बहुत अच्छा प्राइस भी मिल रहा है, नीचे में सपोर्ट भी मौजूद है यहाँ पे, ठीक है। तो इसीलिए हम लोग यहाँ पे ट्वेंटी वन सेवन हंड्रेड को बाय करने का प्लान करेंगे। स्टार्टिंग में दो सौ लेते हैं, यहाँ पे ऐड करेंगे हम लोग। चलिए यहाँ पे दो सौ क्वांटिटी हम लोगों ने ऐड ऑन किया है, और भी कुछ क्वांटिटी हम लोग ऐड कर देते हैं दो सौ के आसपास। देखिए प्राइस अच्छा मिल जाने पे ना सही लगता है ट्रेड करने में, ओके। अब देखिए नीचे थोड़ा बहुत आएगा ना तो हो सकता है कुछ लॉसेस अभी हम लोगों का चले। अभी देखिए प्रॉफिट चल रहा है लेकिन लॉसेस हम लोगों का चल सकता है, ध्यान रखिएगा इस प्रॉफिट में मत जाइएगा, ठीक है। कुछ टाइम में हम लोगों का लॉसेस भी चल सकता है। ये एक सपोर्ट के आसपास market आने का ट्राई कर रहा है, अगर यहाँ पे आता है तो और भी कुछ क्वांटिटी मैं यहाँ पे लेने का प्लान करूँगा, ठीक है। एंड अगर लॉसेस वगैरह देना हुआ तो किस कंडीशन के बेसिस पे हम लोग एसएल देंगे ट्रेडर्स। सबसे पहले तो लॉन्ग पोजीशन ऊपर में ही लिया है हम लोगों ने, ठीक है। रिस्क टू रिवॉर्ड वैसे थोड़ा सा ज़्यादा आ रहा है हम लोगों का, 77, थोड़ा सा ना मोमेंटम होना दीजिए ना, अपडेट करता हूँ मैं आप लोगों को, ठीक है। इस लेवल को थोड़ा सा ना वॉच करिएगा आप लोग। सो टाइम हो रहा है 9:21 ट्रेडर्स। यहाँ पे आप कैंडल्स के बिहेवियर को देख सकते हैं, किस तरीके से कैंडल्स ने बिहेव कर दिया एकदम से, देखा आप लोगों ने किस, इसीलिए मैं सेलिंग के लिए नहीं जा रहा हूँ ट्रेडर्स। ये देखिए एंड प्रॉफिट आप देख सकते हैं, पार्शियल प्रॉफिट। चलिए लॉक कर लेते हैं। रिस्क टू रिवॉर्ड कहाँ गया पता नहीं, शायद अभी के मार्केट में ना रिस्क टू रिवॉर्ड लगा ही नहीं पा रहे हम लोग। ऊपर जा रहे हैं ना, 200 पॉइंट स्क्वायर ऑफ कीजिए, बिल्कुल भी मोशन नहीं आना चाहिए बीच में। यहाँ पे देखा आप लोगों ने किस तरीके से कैंडल्स ने बिहेव कर दिया ट्रेडर्स। इसीलिए देखिए जितने भी लोग सेलिंग के लिए जाएंगे ना, बहुत ईजिली उन लोगों का एसएल मार्केट हिट कर देगा। ओके, 15 मिनट एंड 5 मिनट पे तो एक बड़ा यहाँ पे बाइंग आ गया ट्रेडर्स। थोड़ा सा वेट करेंगे, देखते हैं किस तरीके से क्या बेनिफिट आज हम लोगों को मिल पा रहा है। मैंने यहाँ पे क्वांटिटी स्क्वायर ऑफ कर दिया। ओके, रिस्क टू रिवॉर्ड कहाँ गया हम लोगों का पता नहीं है ट्रेडर्स। बाइंग किया समवेयर अराउंड ये लेवल के आसपास में, यहाँ पे प्रॉफिट लिया हम लोगों ने शायद 70 पॉइंट तक के आसपास का, ठीक है। रिस्क टू रिवॉर्ड लगा ही नहीं पा रहे हम लोग, इतना एसएल देंगे उतना एसएल देंगे। देखते हैं किस तरीके से बहुत अजीब सा कैंडल ट्रेडर्स बन रही है। मैं एक काम करूंगा ना, ये कैंडल देख के मुझे रहने में डर लग रहा है मार्केट में, मैं अपना पैसा लेके ना घर चला जाता हूँ। रहने दीजिए, 9000 10,000 का प्रॉफिट मैंने कर लिया यहाँ पे बहुत क्विकली 400 क्वान्टिटी में। हो सकता है अभी और ऊपर जाए मार्केट, बिहेवियर देख के लग रहा है पूरा का पूरा स्ट्रांगनेस है एकदम मार्केट में, ध्यान रखिएगा। लेकिन कई बार क्या होता है ना, स्ट्रांगनेस शो करके भी मार्केट नीचे आ जाता है। सो यहाँ पे हम लोगों ने बहुत ही क्विक से एक ट्रेड किया, बहुत एक्यूरेट जोन पे बहुत अच्छे से प्लानिंग करते हुए बाइंग किया एंड बड़े बायर्स ने भी यही प्लान किया दोस्तों, इसीलिए ऐसा कैंडल यहाँ पे बन गया। स्टार्टिंग पे मुझे लग रहा था कि मुझे सेलिंग पे ही जाना चाहिए क्योंकि सेलर्स का मार्केट है, लेकिन जैसे ही मैंने हर एक चीज़ों को प्रॉपरली प्लान आउट किया ना, यहाँ पे देखिए 0.5 भी था, यहाँ पे 0.5 भी था, बहुत सिंपल सेटअप था। सेटअप देखेंगे तो बहुत सिंपल है दोस्तों, कुछ भी यहाँ पे कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, ठीक है। 0.5 का एक रिट्रेसमेंट एरिया भी था, गैप एरिया भी था एंड लोअर ट्रेंड लाइन का यहाँ पे एक सपोर्ट भी था। ये देखिए, ये लोअर ट्रेंड लाइन का एक सपोर्ट था, यहाँ पे 0.5 का एरिया था, प्लस यहाँ पे प्रीवियस में गैप एरिया भी था। ये सब एविडेंस काफ़ी है एक सपोर्ट करने के लिए, मार्केट को हल्का सा ऊपर पुश करने के लिए। ये सब सेटअप के बेस पे आप भी कभी ट्रेड कर सकते हैं जब ऐसा फॉर्मेशन हो। डाउन के लिए मैंने प्लान नहीं किया दोस्तों, I am really sorry. बहुत लोग मुझे बोलेंगे सर डाउन के लिए क्यों नहीं प्लान कर रहे, मार्केट तो इतना बड़ा बड़ा यहाँ पे फॉलिंग वगैरह दे रहा है। दोस्तों अगर मेरा सेटअप नहीं अलाउ करेगा तो मैं नहीं कर सकता। कल भी हो सकता है मैं बाइंग करता एंड मेरा एक ह्यूज लॉस मैं बुक कर लेता, इसलिए मैंने कल के डे में कुछ भी प्लान नहीं किया। मैंने टेलीग्राम में ऑलरेडी आप लोगों को अपडेट कर दिया था एंड यहाँ पे हो सकता है कुछ टाइम वेट करने के बाद मुझे एक और अपॉर्चुनिटी मिल जाए बाइंग के लिए। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं, मैं 2 4 5 ट्रेड नहीं करता हूँ, एक ट्रेड ही करता हूँ, या फिर मैक्सिमम अगर बहुत सही सेटअप लगा मुझे तो आफ्टरनून पे एक ट्रेड कर लेता हूँ मैं छोटा क्वांटिटी में, उससे ज़्यादा मैं ट्रेड नहीं करता हूँ दोस्तों। चार्ट को मैं बंद कर देता हूँ, अपने पीसी को मैं यहाँ पे बंद कर देता हूँ, ठीक है ना, क्योंकि अगर मैं चार्ट को देखूंगा ना तो शायद मैं दोबारा से एक ना एक ट्रेड कर लूंगा, तो इसीलिए मैं इसको शट डाउन करने वाला हूँ। अभी मेरा ट्रेड कंप्लीट हो चुका है, market को थोड़ा सही होने दीजिए, फिर हम लोग क्वांटिटी में ज़्यादा क्वांटिटी में ट्रेड करेंगे। ओके, मिलते हैं एक नेक्स्ट ट्रेड के साथ में, एक न्यू एजुकेशन के साथ में। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, take care, have a safe trading.